Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम बात करेंगे indian polity की क्लास सेकंड के बारे में, जिसमें basically union and its territories के बारे में हम बात करेंगे। इस सेगमेंट को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया। पहले पार्ट में हम आर्टिकल वन से लेकर आर्टिकल फोर तक जो भी आर्टिकल्स हैं इन सब के बारे में पूरे डिटेल में बात करेंगे। जैसे कि मतलब कोई भी state अगर नया बनाया जाता है तो कैसे बनाया जाता है, उसका क्या प्रोसीजर है, इन सब चीज़ों के बारे में। और जो सेकंड पार्ट होगा उसमें बेसिकली जो भी प्रिंसली state थे उनका कैसे स्टेट्स में इंटीग्रेशन हुआ है, उन सब चीज़ों के बारे में पूरे डिटेल में हम एनालिसिस करेंगे। और ये जो पार्ट फर्स्ट है इसके लास्ट में आपको एक क्वेश्चन भी मिलेगा आर्टिकल वन से आर्टिकल फोर तक के जो आर्टिकल है इन सबसे रिलेटेड, और उस क्वेश्चन का आपको कमेंट सेक्शन में आंसर भी बताना है। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, so let's start. तो सबसे पहले हम बात करते हैं आर्टिकल फर्स्ट की, ठीक है। आर्टिकल फर्स्ट के टाइम पे एक सीन हुआ था, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसमें बेसिकली इंडिया के नाम को लेके काफ़ी डिबेट चली कि कुछ लोगों का कहना था कि इंडिया का नाम जो है वो इंडिया होना चाहिए क्योंकि एक मॉडर्न नाम है, और कुछ लोगों का कहना था इंडिया का नाम भारत होना चाहिए क्योंकि वो काफ़ी एक ट्रेडिशनल टाइप का नाम है, इस वजह से। तो यहाँ पे इन सब के बीच में कोई एग्रीमेंट नहीं हो पाया, तो इस वजह से इंडिया जो है उसको जो indian constitution का आर्टिकल फर्स्ट है यहाँ पे भारत की तरह भी डिस्क्राइब किया जाता है, मतलब इंडिया that is Bharat, ठीक है। इंडिया जो कि भारत है उसको यूनियन ऑफ state डिस्क्राइब किया गया है यहाँ पे, ना कि फेडरेशन ऑफ state. अब यूनियन ऑफ state का मतलब क्या हो गया, इसको अगर समझे हम, और फेडरेशन ऑफ state क्या है, तो जैसे दो कंट्री ले लेते हैं, ठीक है, जैसे कि इंडिया ले लिया और यूएसए ले लिया। तो यूएसए में बेसिकली जो स्टेट्स हैं उन सब का एक फेडरेशन बना हुआ है, मतलब कि जो भी state यूएसए के हैं वो एक एग्रीमेंट के साथ में यूएसए के साथ है बेसिकली। बट इंडिया के साथ में क्या है कि इंडिया का जो एरिया है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो इसको स्टेट्स में डिवाइड किया गया जिससे कि इसको अच्छे से कंट्रोल किया जा सके, अच्छे से एडमिनिस्टर किया जा सके। यहाँ पे जो state है वो सेसिड नहीं कर सकते हैं इंडिया से, बट ये यूएसए है, यहाँ पे पॉसिबिलिटीज हैं। तो इन सब रीजंस को ध्यान में रखते हुए जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे उनके द्वारा जो यूनियन ऑफ state का जो ये फ्रेज था इसको इंक्लूड किया गया था आर्टिकल फर्स्ट में। अब यहाँ पे जो यूनियन ऑफ state है इसके साथ साथ में जो आर्टिकल फर्स्ट है यहाँ पे इंडिया की टेरिटरी के बात में बारे में भी बात की जाती है। जैसे इंडिया की जो टेरिटरी है उसको तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। जो भी स्टेट्स की जो टेरिटरी है, जो भी स्टेट्स के द्वारा एरिया एक्वायर किया गया है, जो भी state का एरिया है बेसिकली यूनियन टेरिटरी का जो एरिया है, और अगर मान लो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा कोई भी टेरिटरी किसी और कंट्री की एक्वायर की जाती है तो वो भी इन तीनों को मिला के जो टेरिटरी है इंडिया की उसको डिफाइन किया गया कि इन तीनों को जो इंक्लूड कर दें तो ये पूरा इंडिया की टेरिटरी है। और यहाँ पे बेसिकली जैसे कोई भी स्टेट्स के जो नाम हो गए या फिर यूनियन टेरिटरीज के जो नाम है और उनका जो टेरिटोरियल एक्सटेंस है, मतलब कि कौन सा state किस एरिया तक है, कौन सी यूनियन टेरिटरी कहाँ तक है, उन सब के बारे में बात की जाती है indian constitution का फर्स्ट शेड्यूल में। और यहाँ पे सारे स्टेट्स जो हैं उन सबको सेम प्रोविजन दिए गए हैं, बट कुछ जो स्टेट्स हैं उनको कुछ स्पेशल प्रोविजन दिए गए हैं, जैसे कि जो महाराष्ट्र है, गुजरात है, नागालैंड है, असम है, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, कर्नाटक। तो इन सबको कुछ स्पेशल प्रोविजंस भी यहाँ पे दिए गए हैं बेसिकली। तो यहाँ पे जो आर्टिकल फर्स्ट में जो ये टेरिटरी ऑफ इंडिया और यूनियन ऑफ स्टेट की बात की जाती है, अगर इसको हम एरिया वाइज देखें तो जो यूनियन ऑफ स्टेट वाला जो एरिया है ये बेसिकली स्टेट्स की ही यूनियन है, और जो टेरिटरी ऑफ इंडिया है इसमें क्या आते हैं, स्टेट्स का एरिया, यूनियन टेरिटरी का एरिया। और अगर मान लो कोई एरिया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कोई भी टेरिटरी एक्वायर की जाती है, तो अगर एरिया के बेसिस पे बात करें तो जो टेरिटरी का जो एरिया होगा ये ज़्यादा बड़ा होता है कंपेयर अगर हम इसको करें यूनियन ऑफ स्टेट से। यहाँ बेसिकली ये चीज़ समझने की है कि कभी-कभी एग्जाम्स में इस टाइप से पूछ लेता है कि कौन सा वाला एरिया ज़्यादा बड़ा होता है। और यहाँ पे जो ये स्टेट्स हैं ये बेसिकली जो इंडिया का जो फेडरल सिस्टम है उसके मेंबर्स हैं, और यहाँ पे जो पावर होती है सेंट्रल और स्टेट के बीच में डिस्ट्रीब्यूट की जाती है, और कैसे इस पावर का डिस्ट्रीब्यूशन होता है उस सब के बारे में हम आगे जानेंगे ही। जैसे कि यूनियन टेरिटरी जो है उसको गवर्न किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है, उसके द्वारा डायरेक्टली वहाँ पे एडमिनिस्टर अपॉइंट किया जाता है। वैसे ही जो स्टेट होते हैं उसमें जो चीफ मिनिस्टर्स वगैरह होते हैं तो उन वजह से, और उसके साथ साथ जो सेंटर का एजेंट होता है जिसको गवर्नर बोलते हैं वो भी अपॉइंट किया जाता है। तो इस तरीके से कोई भी स्टेट और यूनियन टेरिटरी को सेंट्रल के द्वारा गवर्न किया जाता है। अब यहाँ पे इंडिया जो है खुद तो एक सॉवरेन कंट्री है ही, बट वो कोई भी फॉरेन टेरिटरी एक्वायर कर सकता है, जैसे कई सारे जो इंटरनेशनल लॉज हैं उन सब के अंदर रहते हुए भी, जैसे सीसेशन की जो प्रोसेस है उसके अंदर भी कोई टेरिटरी उसके द्वारा एक्वायर की जा सकती है, परचेज भी की जा सकती है, गिफ्ट भी, लीज में भी। तो इन सब के बारे में पूरा डिटेल में लास्ट लेक्चर में, प्रीएम्बल वाले लेक्चर में पूरे डिटेल में इन सब के बारे में बात की गई है कि जैसे प्लेबिसाइट वगैरह है, ये सब क्या चीज़ है। जैसे कि बेसिकली अगर एग्जांपल के तौर पे हम समझे कि कोई भी टेरिटरी कैसे एक्वायर की जाती है, जैसे इंडिया के द्वारा कई सारी फॉरेन टेरिटरीज थी उस टाइम पे, जैसे दादर एंड नागरा हवेली जो थी उसको भी एक्वायर किया गया था, गोवा को भी एक्वायर किया गया था, दमन एंड दीव को भी एक्वायर किया गया था। तो इस तरीके से जो टेरिटरी है वो एक्वायर की जा सकती है इंडिया के द्वारा, बेसिकली जो ये फॉरेन टेरिटरीज थी। अब अगर हम बात करें आर्टिकल टू की, तो इसमें बेसिकली जो पार्लियामेंट है उसको पावर दी जाती है कि वो जो इंडिया का जो यूनियन है उसमें कोई भी नया स्टेट को एडमिट कर सकता है, ठीक है, एडमिट किया जा सकता है। उसके अलावा जैसे कोई भी नया स्टेट है उसको बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे मेनली दो चीज़ों के बारे में बात की जाती है।
कि जो यूनियन ऑफ इंडिया है उसमें कोई नए state को एडमिट करने की और जैसे कि कोई भी नया state ही बनाना है तो उसको भी इस्टेब्लिश करने की जो पावर है वो पार्लियामेंट के पास में यहाँ पे दी जाती है बेसिकली। ये मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें। अगर आर्टिकल तीन की हम बात करें तो आर्टिकल तीन जो है वो पार्लियामेंट को कई सारी चीज़ों के बारे में बोलता है, मतलब कई सारी चीज़ों को लेके पावर दी जाती है। जैसे कि मान लो कोई भी नया state बनाना है कोई टेरिटरी में से, जैसे कि ये एक एग्जांपल समझ लेते हैं हम, आंध्र प्रदेश जो था उसका पार्ट करके एक आंध्र प्रदेश बनाया गया था, दूसरा तेलंगाना बनाया गया था। तो इस टाइप की जो सिचुएशन होती है इन सबको भी आर्टिकल थ्री के अंदर ही पार्लियामेंट को पावर दी जाती है। और जैसे मान लो कोई state ए है, ठीक है, और कोई state बी है, तो अब यहाँ पे पार्लियामेंट के पास में ये भी पावर है कि इसको इतना बढ़ा दे ए को और बी को इतना कम कर दे, मतलब कोई भी state का जो एरिया है उसको इंक्रीज करा सकता है, बढ़ा सकता है, ख़त्म कर सकता है, और जो बाउंड्रीज हैं किसी भी state की उन सबको चेंज कर सकता है, स्टेट्स के नाम को चेंज कर सकता है, मतलब सारे लगभग सारी चीज़ें कर ही सकता है ये। अब यहाँ पे बेसिकली मेन चीज़ ये आती है कि चल ठीक है ये कर सकता है, तो इसका प्रोसेस क्या होता है? तो इसमें सबसे पहले एक बिल की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो बिल जिसको कि किसी भी हाउस में, चाहे तो पार्लियामेंट के जो दो हाउसेस होते हैं, एक होता है लोकसभा, दूसरा होता है राज्यसभा, तो इनमें से किसी भी हाउस में उस बिल को इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। बस वहाँ पे कंडीशन ये है कि उसके लिए जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है उनकी प्रायर रिकमेंडेशन की ज़रूरत होती है। अब जैसे मान लो कोई भी बिल है, ठीक है, तो उस बिल पे सबसे पहले तो प्रेसिडेंट की प्रायर रिकमेंडेशन होगी, और उसके बाद में अभी बिल जो है वो बेसिकली पार्लियामेंट में नहीं गया है, उससे पहले ही वो स्टेट्स के पास में भेजा जाएगा। जो भी कंसर्न state, जिस state की बाउंड्री चेंज करने की या फिर एक state को तोड़ के दो बनाने की बात की जा रही है, उस state के पास में वो बिल भेजा जाएगा। फिर उनके व्यूज़ वहाँ पे जाने जाएंगे कोई स्पेसिफिक पीरियड के लिए, तो फिर उनके व्यूज़ वहाँ पे देखे जाते हैं। फिर उसके बाद में जो ये बिल है उन वो व्यूज़ के साथ में, मतलब जो state के व्यूज़ हैं और उसके साथ में जो ये बिल है, इन दोनों को पार्लियामेंट के किसी भी हाउस से स्टार्ट करा के पास कराया जाता है। चाहे तो वो state, जो state गवर्नमेंट के द्वारा जो वहाँ पे व्यूज़ दिए गए हैं, जो चेंजेस करने के लिए बोला गया है, उनको वो मान सकते हैं या फिर नहीं मान सकते। अगर मान लो यूनियन टेरिटरी है, ये तो state की सिचुएशन होगी। अगर मान लो यूनियन टेरिटरी है तो वहाँ पे प्रायर रिकमेंडेशन के बाद में कोई ज़रूरत नहीं होती है प्रेसिडेंट को कि वो उसको रेफर करे वहाँ के लेजिस्लेचर के लिए, क्योंकि जो यूनियन टेरिटरी होती है वो बेसिकली सेंट्रल के द्वारा गवर्न की जाती है। तो बस ये सिचुएशन जो है स्टेट्स वाले सीन में ही होती है। तो उसके बाद में जैसे मान लो एक बार भेज दिया, ठीक है, और यहाँ पे कोई ज़रूरी नहीं है कि पार्लियामेंट उन सारे जो व्यूज़, जो चेंजेस state के द्वारा बोले गए उन सबको एक्सेप्ट करे, और अगर मान लो नहीं करता है तो भी वो सीधा उसको बिल को पास करा सकता है।
और अगर कर लेता तो अच्छी बात है। और एक दूसरी सिचुएशन ये होती है कि जैसे मान लो एक बार में हो गया सिचुएशन और बिल पास नहीं होता है, तो दो हर बार में जैसे मान लो कोई चेंजेस किए गए, फिर उसके बाद में बिल पास किया गया, ठीक है, एक हाउस से, तो अगर मान लो वो चेंजेस हो गए तो इसके बाद ये ज़रूरी नहीं है कि वो प्रेसिडेंट जो है वापस से उस state को वहाँ पे भेजा जाए उन चेंजेस के साथ में कि ये चेंज किए गए, फिर उनका वहाँ पे व्यू मांगा जाए state गवर्नमेंट का, उन सब की ज़रूरत नहीं है, बट एक बार ही ज़रूरत पड़ती है वहाँ पे बेसिकली। तो यहाँ पे अगर हम इस चीज़ को समझे तो मतलब बेसिकली ये होगा कि जैसे मान लो कोई भी state जो है अगर उसकी बाउंड्री चेंज करनी है, उसको तोड़ के दो state बनाने हैं, तो उन सब में जो state है उसकी कंसेंट की कोई ज़रूरत ही नहीं होती है। मतलब टेक्निकलिटी में देखा जाए तो ज़रूरत होती है, बट उनकी जो कंसेंट होती है वो मैटर करती नहीं है। उनके जो व्यूज़ हैं, उन उनके द्वारा जो सजेशंस दिए जाते हैं उनको एक्सेप्ट कर लें तो कर लें, नहीं करें तो नहीं करें, तो ये उन सब का मतलब कोई यहाँ पे मैटर ही नहीं है। तो इस वजह से ही जो इंडिया है उसको एक indestructible union of destructive states बोला जाता है। यहाँ पे बेसिकली इस चीज़ का मतलब ये हो गया कि जो यूनियन है वो एक इनडिस्ट्रक्टिबल है, मतलब उसको डिस्ट्रक्ट नहीं किया जा सकता, बट जहाँ पे जो स्टेट्स हैं उन सबको डिस्ट्रक्ट किया जा सकता है। जैसे कि एक state को अभी तोड़ के दो बना रहे थे, बाउंड्री चेंज कर रहे थे, उनका एरिया चेंज कर रहे थे, ये सारी सिचुएशन जो है, और यहाँ पे state की जो कंसेंट है वो कोई खास मैटर भी नहीं करती है। तो इस वजह से ही स्टेट्स को यहाँ पे डिकंस्ट डिस्ट्रक्टिव बोला गया है और जो यूनियन है उसको इनडिस्ट्रक्टिव बोला गया है। बट अगर हम यूएसए वाली सिचुएशन को देखें जिसके बारे में हम पहले बात कर रहे थे, तो यूएसए के बारे में यहाँ पे अपोजिट में है बिल्कुल एकदम। वहाँ पे जो यूनियन है वो डिस्ट्रक्टिबल है और जो स्टेट्स हैं वो इनडिस्ट्रक्टिबल, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे कोई भी state, अमेरिकन फेडरेशन गवर्नमेंट जो है वहाँ पे कोई नया state नहीं बना सकती। वहाँ की जो भी बॉर्डर है, जैसे मान लो कोई state ए और बी जो यूएसए के जो स्टेट्स हैं, अगर उनकी बाउंड्री को भी चेंज नहीं किया जा सकता इन दोनों की को बाउंड्री, जैसे मान लो यहाँ पे इस टाइप की सिचुएशन इंडिया में हो रही थी कि इस ए की बाउंड्री एरिया पूरा बढ़ा दिया, बी का कम कर दिया, तो इस टाइप की जो सिचुएशन है वहाँ सब में नहीं होती। मतलब वहाँ पे जो स्टेट्स हैं उन सबको डिस्ट्रक्ट नहीं किया जा सकता, इस वजह से ही वो सारे स्टेट्स इनडिस्ट्रक्टिबल हैं और वहाँ की जो यूनियन है वो एक डिस्ट्रक्टिबल यूनियन है। अब यहाँ पे आर्टिकल 4 आता है, ठीक है, आर्टिकल 1 2 3 तो हो गए, उसके बाद में आता है आर्टिकल 4, जिसमें बेसिकली ये बोला जाता है कि जैसे अगर मान लो कोई भी जो नया state है उसको एडमिट किया गया है या फिर उसको इस्टेब्लिश किया गया है आर्टिकल 2 के अंडर में या फिर आर्टिकल 3 के अंडर में कोई नया state ही बनाया गया है और किसी state की बाउंड्री चेंज की गई है या फिर नाम चेंज किया है, कुछ भी किया गया है, मतलब आर्टिकल 2 या 3 से रिलेटेड, तो ये सारी चीज़ें जो हैं इन सब के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो कि indian constitution का जो आर्टिकल है आर्टिकल 368, उसके अंदर पावर दी जाती है कि अमेंड करने की। तो इसके अंडर उनको मतलब अमेंडमेंट की, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की यहाँ पर रिक्वायरमेंट नहीं होती है। जिस जब भी किसी state का जो एरिया है अगर मान लो वो चेंज किया जाता है तो ऐसी सिचुएशन में जो उसकी बाउंड्री है उन सब बाउंड्री चेंज की जाती है या फिर कुछ भी किया जाता है state से रिलेटेड, तो उन सब में बेसिकली अमेंडमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। ये बात करता है आर्टिकल 4। तो मतलब बेसिकली जो भी प्रोसेस है किसी state को बदलने का, वो सारे चीज़ें सिंपल मेजोरिटी के साथ में ऑर्डिनरी जो लेजिस्लेटिव प्रोसेस है, मतलब कि प्रेसिडेंट हो गया, ठीक है, प्रेसिडेंट की बिल पे प्रायर रिकमेंडेशन, उसके बाद में state को भेजो, state से वापस लेके आओ, उसके बाद में किसी भी हाउस में पहले इंट्रोड्यूस करो, फिर दूसरे से पास करवा के एक्ट बनवा दो। तो ये ऑर्डिनरी प्रोसेस से होता है सिंपल मेजोरिटी के साथ में। ओके, अब यहाँ पे मेन चीज ये आती है कि जैसे मतलब इंडियन पार्लियामेंट जो है उसके पास में ये पावर तो है कि वो किसी state का एरिया को डिमिनिश कर सकते हैं, बट यहाँ पे कोई भी इंडियन टेरिटरी को फॉरेन टेरिटरी के लिए या फॉरेन कंट्री के लिए दी जा सकती है कि जैसे मतलब इंडिया की कोई भी टेरिटरी है, क्या ये पार्ट, जैसे ये ए कंट्री है, ये बी कंट्री है, ए मतलब इंडिया वाली कंट्री है और बी कोई उसकी नेबरिंग कंट्री है, तो ये वाला जो पार्ट है शेडेड वाला रीजन, क्या इंडिया इसको किसी दूसरी कंट्री को दे सकता है कि नहीं? ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आता है और इस पर काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुई थी, जो जिसमें कि 1960 में एक डिसीजन भी दिया गया था जिसको कि बेरूबारी यूनियन केस भी बोलते हैं, जिसके बारे में हमने लास्ट लेक्चर प्रियम्बल वाले में भी पूरे डिटेल में बात की थी। इसमें बेसिकली जो ये बेरूबारी यूनियन जो है, जो, जो कि बेसिकली जलपाईगुड़ी के पास में है, तो इंडिया और पाकिस्तान की बाउंड्री थी वहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे बेसिकली जो सर रेड क्लिफ थे उनके द्वारा बाउंड्री बनाई गई थी इंडिया और पाकिस्तान की। तो वहाँ पे जो बाउंड्री बनाई गई थी ये थानाज के हिसाब से बनाई गई थी, जो जो थाना है ये सारे थाना इधर चले गए, ये इधर चले गए। तो यहाँ पे एक थाना था जलपाईगुड़ी के पास में, ठीक है, बेरूबारी थाना। तो इस बेरूबारी थाना में हुआ क्या था कि वैसे तो जो रेड क्लिफ थे उनके द्वारा बोला गया था कि ये इंडिया की टेरिटरी में है, बट जो ऑफिशियल या फिर जो रिटर्न टेक्स्ट जो था उसमें इसका मेंशन नहीं किया गया था इंडिया की टेरिटरी में। इस वजह से ही पाकिस्तान और इंडिया के बीच में डिस्प्यूट हुआ। पाकिस्तान कहने लगा कि जो बेरूबारी वाला एरिया है वो पाकिस्तान का है। तो यहाँ पे तब जाके सिचुएशन क्रिएट हुई थी। उस वजह से ही 1958 में जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, जिसको कि नेहरू नून अग्रीमेंट बोलते हैं, वो साइन किया गया था। तो उसमें बेसिकली जो ये टेरिटरी थी बेरूबारी थाना की, इसको मतलब इक्वली डिवाइड किया गया था दोनों कंट्रीज में।
तो इस वजह से फिर यहाँ पे ये मैटर चला जाता है सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट में मैटर जाने के बाद में सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि जैसे पार्लियामेंट के पास में आर्टिकल थ्री के अंडर में जो पावर है कि वो किसी भी स्टेट का जो एरिया है उसको डिमिनिश कर सकता है, ख़त्म कर सकता है, नया बना सकता है, जो भी कर सकता है, उन सब में कोई भी इंडियन टेरिटरी को किसी दूसरी कंट्री को देने की पावर नहीं है। तो इस वजह से यहाँ पे फिर जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी उसके द्वारा क्या एक अमेंडमेंट की गई जिसको कि नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट बोलते हैं, जिसके अंडर ये टेरिटरी जो है पाकिस्तान के लिए ट्रांसफर की गई थी। अब यहाँ पे जो ये बाउंड्री डिस्प्यूट हुए थे इसके बाद में ये तो 1960 की सिचुएशन है बेरुबारी यूनियन की, उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 1969 में उन्नीस सौ उनहत्तर में एक डिसीजन भी दिया गया था कि जैसे इंडिया और उसकी जो बाकी कंट्रीज जो हैं उन सब के साथ में अगर मान लो कोई बाउंड्री डिस्प्यूट होती है तो उसको सेटल करने के लिए कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ऐसी कोई सिचुएशन ही नहीं बन रही है जिसमें कि जो इंडिया है वो खुद की टेरिटरी का कोई पार्ट जो है वो किसी फॉरेन कंट्री को दे रहा है। तो जब ऐसी सिचुएशन नहीं बन रही है तो इस सब के लिए बेसिकली कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की रिक्वायरमेंट नहीं है, जो भी बाउंड्री डिस्प्यूट का सेटलमेंट्स होते हैं उन सब के लिए। तो ये बोला गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 1969 में। अब कुछ कंट्रीज़ के साथ में इंडिया के द्वारा टेरिटरी का जो भी एक्सचेंज हुआ है उसके बारे में अगर हम बात करें तो जैसे कि 1960 में जो बेरुबारी यूनियन वाला जो सीन था जिसके बारे में हमने पहले बात की थी, वो हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, जो कि अभी बांग्लादेश में आता है। उसके अलावा जो बांग्लादेश है उसके साथ में भी कुछ टेरिटरी का एक्सचेंज हुआ था इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में, इंडिया और अब जो बांग्लादेश है इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में 1974 में 1974 में 16 मई को एक एग्रीमेंट साइन किया गया था, जिससे कि इनकी जो लैंड बाउंड्री है उसको अच्छे से वहाँ पे देखा जा सके और जो भी मतलब टेरिटरी का एक्सचेंज है वो किया जा सके। मेनली यहाँ पे जो एक्सचेंज हुआ था वो एनक्लेव्स का हुआ था। ओके, तो एनक्लेव मतलब जैसे कि आप लोग यहाँ पे मैप में भी देख सकते हैं, और वैसे अगर इसको समझें तो मतलब जैसे ये वाला कोई एरिया है, ठीक है, तो यहाँ पे जैसे ये ए कंट्री है और ये यहाँ पे कंट्री दूसरी है जिसका बाउंड्री लग रही है ये बी है, तो ये जो एरिया है डॉटेड वाला जो रीजन है या फिर कुछ इस टाइप से, ठीक है, तो ये जो ये है मतलब यहाँ पे कि कोई भी एरिया वो पूरी तरीके से और स्टेट्स के साथ में या फिर किसी और कंट्री के साथ में पूरी तरीके से जो सराउंडेड होता है, इस वाले एरिया को हम बोलते हैं एनक्लेव। ओके, तो यहाँ पे काफ़ी सारे जो एनक्लेव्स हैं, कुछ इंडिया के जो कि बांग्लादेश वाले रीजन में, कुछ बांग्लादेश के जो इंडिया वाले रीजन में, उन सब का ही एक्सचेंज यहाँ पे इस एग्रीमेंट के थ्रू होना था जो 1974 का इस एग्रीमेंट था। बट यहाँ पे ये जो टेरिटरी का ट्रांसफ़र था इसको नहीं किया जा सकता था क्योंकि इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की रिक्वायरमेंट थी और उसके साथ साथ में जो प्रोविजंस होने चाहिए कि किस बेसिस पे ट्रांसफ़र किया जा रहा है उस सब की भी रिक्वायरमेंट थी। इस वजह से यहाँ पे ये सब नहीं किया गया। फिर बाद में बाद में जाके ये जैसे 2015 में 100 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट किया गया, जिसमें यहाँ पे जो टेरिटरी का जो एक्सचेंज किया गया था इंडिया और बांग्लादेश के बीच में, इस एग्रीमेंट जो कि 1974 का जो एग्रीमेंट था उसके बेसिस पे ही ये जो 100 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था ये पास किया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा 111 जो एनक्लेव्स थी इंडिया की वो पाकि वो बांग्लादेश को ट्रांसफ़र की गई थी और बांग्लादेश से 51 जो एनक्लेव्स थी उनको इंडिया को ट्रांसफ़र किया गया था। उसके साथ साथ जो 6.1 किलोमीटर की जो बॉर्डर स्ट्रेच थी इंडिया और बांग्लादेश के बीच में, उसका भी डिमार्केशन किया गया था। और यहाँ पे कुछ प्रोविजंस भी ऐड किए गए थे, जैसे कि मतलब जो कंसर्न स्टेट थे इंडिया के, जैसे असम था, वेस्ट बंगाल था, मेघालय था, त्रिपुरा था, इन सब स्टेट्स की जो टेरिटरी थी उससे रिलेटेड प्रोविजंस भी जो indian constitution का फर्स्ट शेड्यूल है वहाँ पे ऐड किए गए थे। ओके, और अब बारी आती है हमारे क्वेश्चन की, जिसके बारे में हमने स्टार्टिंग में बात की थी। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 नहीं है, सॉरी, तो ये एक क्वेश्चन है जिसमें बेसिकली आर्टिकल 3 के बारे में यहाँ पे पूछा गया है। दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, इनमें से पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट है कि जैसे मान लो कोई भी स्टेट की बाउंड्री से रिलेटेड जो भी मतलब आर्टिकल 3 में जो बिल जो होता है वो जो पार्लियामेंट में जब इंट्रोड्यूस किया जाता है उसके लिए प्रायर रिकमेंडेशन की जरूरत होती है प्रेसिडेंट की। ओके, और सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे कह रहा है कि रिकमेंडेशन से पहले, बिल को रिकमेंड करने से पहले प्रेसिडेंट जो है मतलब बेसिकली जो बिल है जिसको पार्लियामेंट में जाने से पहले प्रेसिडेंट जो है उसको वो बिल जो है स्टेट लेजिस्लेचर, जो भी कंसर्न स्टेट लेजिस्लेचर है उसके पास में भेजा जाता है किसी स्पेसिफिक पीरियड के लिए, जिससे कि वो अपने उस पर व्यूज़ रख सके। तो ये इन दोनों स्टेटमेंट के बारे में यहाँ पे पूछा गया है और आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा कमेंट सेक्शन में। ओके, तो यही थे कुछ important facts and points union and its territory के पार्ट फर्स्ट से बारे में, जिसमें बेसिकली हमने आर्टिकल 1 से लेके आर्टिकल 4 तक के बारे में डिस्कशन किया। और नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे बेसिकली जो भी प्रिंसली स्टेट्स हैं उन सब का कैसे इंडिया में इंटीग्रेशन हुआ और 1950 के बाद में कैसे इतने सारे स्टेट्स बने, कौन-कौन से स्टेट्स कब बने, उन सब चीज़ों के बारे में पूरे डिटेल में हम बात करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.